आज हमारा लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन का सेकंड पार्ट है, जिसमें हम जानेंगे कि मीडियम क्या है। मीडियम यानी कि जिसको हिंदी में हम माध्यम बोलते हैं, ठीक है। तो a medium is a substance through which light propagates और ट्राइज टू डू सो, ठीक है। तो मैंने कहा कि एक लाइट है आपके पास, वो लाइट क्या करेगी, पास होगी या फिर पास होने की कोशिश करेगी। तो जो भी सब्सटेंस है जिससे कि वो लाइट पास हो रही है या फिर उससे पास होने की कोशिश कर रही है, उसे ही हम मीडियम कहते हैं। मैंने कहा एक सब्सटेंस है जिससे कि लाइट पास हो रही है या फिर उससे पास होने की कोशिश कर रही है, उसे ही हम मीडियम कहते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास क्या रहा, there are three types of medium. First है ट्रांसपेरेंट, सेकेंड है translucent and third is opaque. तो सबसे पहला हमने ट्रांसपेरेंट, हम जानते हैं क्या होता है transparent. It is a medium through which light propagates easily, यानी ये वो मीडियम होता है जिससे कि लाइट बहुत ईजिली प्रोपेगेट्स कर जाता है या फिर ईजिली निकल जाती है। आपका एग्जाम्पल है ग्लास, वाटर और एयर है। आप क्या कर सकते हो, कांच की ग्लास पर लाइट जला करके देख सकते हो। वो लाइट आप टार्च से जला सकते हो, अगर टार्च आपके पास नहीं है तो आप उसे मोबाइल के फ्लैश से जला करके आप ईजिली देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ट्रांसल्यूसेंट। तो ट्रांसल्यूसेंट क्या होता है, it is a medium through which lights propagates partially. Example है पेपर, यानी कि ट्रांसल्यूसेंट की बात करें तो ये वो मीडियम है जिससे कि लाइट पार्शियली प्रोपेगेट्स कर पाता है, यानी कि थोड़ी लाइट निकल जाती है और थोड़ी लाइट आपकी नहीं निकल पाती है। एग्जाम्पल आप पेपर है, पेपर को लाइट की तरह पूरे से जाने नहीं देगी, ठीक है, थोड़ी सी जाएगी और थोड़ी सी नहीं जाएगी। नेक्स्ट है थर्ड opaque. Opaque क्या है, it is a medium through which lights can not propagates, यानी कि ये वो मीडियम होता है जिससे कि लाइट प्रोपेगेट्स हो ही नहीं पाती, यानी कि निकल ही नहीं पाती। एग्जाम्पल आप मेटल्स ले सकते हो, आप मोटी बुक है उसका, उससे आप ट्राई कर सकते हो घर में, ठीक है। होप सो आपको ये समझ में आया होगा।